हेल्लो दोस्तों, वेल्कम टू मै चैनल, लेट्स अचिव एक्सिलेंस तो आज से हम शुरू करने वाले हैं हमारे क्लास ट्वल गुजरात बुड का हिंदी सब्जेक्ट तो सबसे पहला पार्ट है क्रिष्ण भक्ति क्रिष्ण भक्ति को लिखा, किस ने हैं? क्रिश्न भक्ति को लिखा है मीरा भाई ने जिनका जनम 1498 को हुआ था और उनकी मृत्ति हुई थी 563 को ये जो क्रिश्न भक्ति है इसे मीरा भाई ने लिखा है तो मीरा भाई के बारे में थोड़ा जान लेते हैं मीरा भाई का जनम जोदपुर के कुकड़ी गाउं में हुआ था उनका विवा मेवाड के महराजा संग हुआ था जिनका नाम था कुवर भोजराज विवा के कुछ ही साल बाद उनके पती की मित्य हो गई फिर उनके पिता की भी मित्य हो गई और फिर उनके ससुर की भी मित्य हो गई थी जब मीरा भाई के पती की मित्यू हुई तब घर वालों ने और समाज वालों ने उन्हें बहुत जादा दबाओ दिया कि तुम्हें सती होना पड़ेगा लेकिन उन्हें ये बिल्कुल भी मंजूर नहीं था उन्हें सती होना बिल्कुल मंजूर नहीं था और वो सती हुई भी नहीं यहां तक कि उन्होंने अपने पती के मरने के बाद भी अपना जो सिंगार है उसे नहीं उतारा क्योंकि वो ये सोस्ती थी कि श्रिकिष्ण भी उनके पती है उनके पती के मित्यू के बाद उन्होंने अपना सारा का सारा ध्यान श्रिकिष्ण के भगती में लगा दिया सादू संतों के सत्संग में लगा दिया ये सब उनके घरवालों को बिल्कुल पसंद नहीं आता था तो उन्होंने उन्हें जहर देने की भी कोशिश की इन सबी कामों से वो परेशान हो गई और उन्होंने अपना घर त्याक दिया और वो व्रिंदावन चली गई फिर उन्होंने अपना सारा जीवन व्रिंदावन में ही गुजारा और फिर उनका द्वारिका में स्वरगुआस हो गया यानि कि द्वारिका में उनकी मित्य हो गई मीरा भाई के गुरू का नाम था संत रहदास तो चली अब हम हमारी कविता को पढ़ना शुरू करते हैं तो ये असल में कविता नहीं है ये मीरा भाई ने दो पद दिये हैं और वही दो पद हमारे किताब में हमें दिया गया है तो चलीए सुनते हैं कि मीरा भाई हमें क्या समझाना चाहती है इन पदों के द्वारा पहले पद से वो हमें ये समझाना चाहती है कि श्री किष्ण उन्हें दर्शन नहीं दे रहे हैं और वो उनके वियोग में बहुत तड़प रही है वो उनके दर्शन पाना चाहती है तभी उनके मन को शांती मिलेगी तो पहली लाइन से शुरू करते हैं हरी बिन कुछ ना सुहावे मीदा भाई कहती हैं कि उन्हें अपने हरी के बिना कुछ भी नहीं सुहा रहा है यानि उन्हें अपने श्रीकिष्ण के बिना कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है परम सनेही राम के नीती अलूरी आवे यानि वो कह रही है कि जो उनके श्रिकिष्ण है वो बहुत सनेही है वो ऐसे हैं कि उनसे किसी को भी बहुत जल्दी प्रेम हो जाएगा राम हमारे हम हैं हम राम के हरीबिन कुछ ना सुहावे वो कहते हैं कि भगवान मेरे हैं और मैं भगवान की हूँ और मुझे उनके बिना कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है आवड कह गए अजहूना आये जिवडा अत्ती उकलावे यानि कि मीरा भाई हमें कह रही है कि श्रिकिष्न ने उन्हें कहा है कि वो जरूर आएंगे यानि वो उन्हें जरूर दर्शन देंगे लेकिन अभी तक वो नहीं आये हैं उन्होंने उन्हें दर्शन नहीं दिया है जिसकी वज़े से मीरा भाई का जो जी है वो बहुत घबरा रहा है और अब वो श्रीकिष्ण के दर्शन चाहती है वो श्रीकिष्ण को देखना चाहती है तुम दर्शन की आस्रमाया कब हरी दरस देलावे वो श्रीकिष्ण से कह रही है कि वो उनकी राहा देख रही है वो उनकी दर्शन पाना चाती है लेकिन हरी अपने दर्शन उन्हें नहीं दे रहे है चरण कमल की लगनी लगी नीत बिन दर्शन दुख पावे तो वो कह रही है कि उनके जो भगवान है श्रीकेशन उनके जो चरण है वो एकदम कमल की तरह हैं और अब वो उनके चरणों के दर्शन पाना चाहती हैं वो बहुत दुखी है कि उन्हें भगवान दर्शन नहीं दे रहे हैं वो जल्द से जल्द उनका दर्शन चाहती हैं मीरा के प्रभु दर्शन दीजियो आनंद बरणियों न जावे वो कह रही है कि हे मेरे मीरा के प्रभु यानि कि हे मेरे प्रभु आप मुझे जल्दी से दर्शन दे दीजे जब आप मुझे दर्शन दे देंगे तो मेरे आनंद का ठीकाना नहीं रहेगा मुझे बहुत दिखा रही हैं कि किस तरह श्रिकिष्ण, गोपियो और राधा के साथ होली खेल रहे हैं। मीरा भाई ने इस घटना का एकड़न सुन्दर वर्डन हमारे सामने किया है। तो सबसे पहले लाइन है होरी खेलते हैं गेरधारी यानि कि मीरा भाई हमें बता रही हैं कि जो गेरधारी हैं जो श्रिकिष्न हैं वो होली खेल रहे हैं मुरली चंग बज़ा डफ न्यारे संग जूती ब्रजनारी यानि कि मुरली बज रहा है चारो तरफ बासूरी बज रही है चंग बज रहा है चंग क्या होता है चंग मतलब एक ऐसा बाजा जो चमडा से पुरा धका हुआ होता है लेकिन उसे हाथ से बजाया जाता है फिर आता चन्दन केसर छिरकत मोहन अपने हाथ भीहारी यानि कि जो मोहन है जो श्रिकिष्ण है वो चन्दन और केसर छिड़क रहे हैं चारो तरप अपने हाथ से भरी भरी मुथ्धी गुलाल लाल चहू देज़ सबन पे डारी श्रिकिष्ण अपने मुठी में भर-भर के लाल किलर का गुलाल सब के उपर डाल रहे हैं च्छैल चपिले नवल कान संग श्यामा प्राण पियारी यानि कि यहाँ पे श्रिकिष्ण को दूसरा नाम दिया गया है च्छैल चपिला तो मीरा बाई कह रही है कि यह जो छैल शबीले हैं इनके साथ में राधा भी है और राधा को यहां पे श्यामा कहा गया है गावत चार धमार राक तह देदे कल करतारी यानि कि श्रिकिष्णे जो है वो साथ में गाना भी गा रहे हैं और यानि कि गीत भी गा रहे हैं और साथ साथ में ताली भी बजा रहे हैं फागो जो खेलत रसिक सावरी बाड़े और रजब्रज भारी तो श्रीकेशन के साथ राधा होली तो खेली रही है लेकिन साथ में इतने सारी गोपिया है जो श्रीकेशन के साथ होली खेल रही है तो इतने सारे लोग जब होली खेल रहे हैं तो पूरा ब्रज गुलाल से भरा हुआ है मेरा के प्रभू गिरिधार नागर मोहनलाल बिहारी तो मेरा भाई कहती है आखिर ये जो प्रभू है वो मेरे हैं और वो ऐसे हैं कि वो सबको मोह लेते हैं तो चलिए यहाँ पर वीडियो को खतम करते हैं और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे कुछ भी डाउट हो कुछ भी नहीं समझा रहा हो आप कमेंट कर दीजे और बहुत जल्दी आएगा दूसरा अमक का दार होगा तो इस चैनल पर बने रहे हैं बाई बाई